हेलो फ्रीवान वेल्कम बैक टू ओडिशा प्राइमेरी स्कूल आम्हें पढ़िवाजी क्लास टेन इंगलीज क्रामार बुक्रो चेप्टर नाइन जो उड़ाई की कौनना पेसिव दा पेसिव दा पेसिव टा कौनना बहुत बहुत इंपर्टान कहीना सबू एंट्रांस एक पेसिव चेप्राटा रहिजी तो एट हुई सिखे जाओ जो चत्ते बढ़ेवी कॉम्पूटेटिव एक्जाम दाओ तो आपाएं बेटर रहिवा तो देखो फास्ट रहे हमें कौनन देख़्िवा दा पेसिव तो जोजी तुमाने प्रिभियोस वीडियो वड़ां देख् देखो मार्क धी सेंटेंसेश फ्रम यर टेक्स्ट्बू क्लास् नाइन धाएं जो एक्जाम पोल्जयम दिखी आप्टर फाइपर फाइप आथ लागी थे था जानु कि मैठ थाय बेट्ट बाइद फेस्टेशन पाय लागीजी नाइवनिक अट्बाइध जॉल्य जुलाई 1992 तो देखो 80 कोणना 80 गोटे जिन सो देखो भॉयस कोण भॉयस देजी the objective of the active sentence used as the subject of the passive sentence तो active sentence कोटे थाए आउटा होजू passive sentence तो active sentence रो आमे कोण कर थाऊ ना active sentence रो जो उटा थाए कोण सब्जेक्ट सईटा passive sentence रो कण ही जाए अब्जेक्ट सरी अब्जेक्ट हाऊच active sentence रो पैसिव रो सईटा ही कोण होए subject हुए या रो फर्माट रही जी सबु टेंसों सरे अलगालगार होई वो आउग कोण फर्माट the verb in the active sentence is changed into its appropriate passive form that is b plus n भार फर्म of the man भार फर्म हीता है आउग कोण रही जी दा by plus the agent आउग कोण agent phrase may be left out depending on the situation अनुच एटा तमें की चेट सेंटेंस उड़ा पुझी करना थो किंदो अवजे तरह फर्माट करिया देखो एट देखो एट वासला पाठाओ जोडागी रोजी present simple ले क्यमतिव हावे active sentence रुप्रेसिब सेंटेंस को कुण भॉट करियो फास्ट रोला present simple प्रेजेंट सेंप प्रोथेस अर गीबेन टुदा चिल्डन एबरी उइंटर तो मार्क दी अक्जूलारीन प्रेजेंटेंस फोलड़ भाई दा मेनभार येन फोर्फ ये थिला present simple ले past simple present progressive कॉन्ड़ जी past simple ले यार यूजे सोडा में next next बुड जलिए past simple ले कॉन्ड़ जी फोर्माट माई पोर स्टोलेन ये डिए खाली फोर्माट उड़ा देखो हैला केमती passive sentence देजी active sentence देही नहें passive sentence देही तो present simple कोंड़ तेला is played है गोला त्यको जबार पोर्मट नेक्स्टोची past simple कोंड़ जी माई पोर्ष वाज स्टोलेन एस्टरडे वाज स्टोलेन आव कोंड देची सुइड़्स रडिस्ट्रिव्यूटेड एमंगदा स्कुल्टिट्रें, एठी कपणेला, वेर्टिष्ट्रिव्यूटेड तो एठी कणेला भार फोर्माट वाज वेर्. न लगिला, ठीकाची भार्प केत्ती प्रकारेरों सबड़ा माने रख्यों भार पांच प्रकारेरों गुडो चु भार बन भार टु अ कोण हेटा है भार थ्री भार फौर और डे होची भार फाइब तो भार बांट आ कोणो भार बन होची जो द्याव गोटे वाडन अबा जमतिकी गो બાર્ટુ કણો બાર્ટુ ગરો ગો ઉએન્ટ ભાર 3 હછું ગો નઈગો તાપર્પર ભાર પકણો ભાર ફકણો ભાર ફકણો going अओटे होचू तार e-n form तो एठी गौर थो e-n form नाई stall रोज ऐठी और अपर कोणे जो तो एठी e-n form होटता एठी e-n form होट्टा आउड़ होटता प्रptureटा भार प्रमाट मन रख्यो उडोज भार वण, भार्टो, भार 3 आउट एउजी भार 4 भार 5 एती ता आपर देखो present simple प्रेजेंट सिंपुल कोला past simple कोला एपि देखिवा में present progressive past progressive present progressive प्रेजेंट प्रोग्रेशिव रे कोण हीता है football is being played एटी आसी वोला कोण is being played in this playground the sum is being worked एटी कोणो हीला blackboard एटी is being लगिला एटी कोछी तो एटी कोणो लगिला एटी देखो लगीची एटी होची auxiliary plus being plus past participle form of the man भार लगीची तो ये थिला being worked एटी आसी प्रेजेंट प्रोग्रेशिव रे ता प्रेजेंट प्रोग्रेशिव रे नेक्स्ट एटी है थिला where being painted तो एठी कोणो हीला where plus being plus when man pen to second form तो एठी कोणो हीला your painting has been changed into where being painted was making verb into is being made तो एटा कोला था प्रेजेंट पर्फेक्ट आवटर हीला post perfect ब्रेजन्ट वर्पेक्ट र क्यामति फर्माट दा रोम हगी लोट्पौ डेकोरेटेड दाह प्लावर हब बीन कलेक्टेड फोर्द क्यों फोजाएं तो यह सेंंटे सकाया देखो भार फार्माटा क्यामति है बाढूरेटे लिया कि प्शेंच अपरेकोरेटेड अपर्द क्य प्रेजंट पैस्ट पर्फेक्ट और पास्ट पर्फेक्ट पर्फेक्ट और फेनध कर यहां हाँ जोला जम्तिकी वील भी दे लेटर विल भी टैप्ट सुन्न दा वार्क सुड बी कम्पलेटर एड़ी लागयो ऐटीक होची तो अटी देखो विल टाइप और सूड कम्पलेट है विल जैंच नेंटु विल भी टाइप्ट आउ सूड भी एड़ी विल लागयो ला भी तो लीमीटेड सीच्योशन नहीं क्वड़ाय में इन फॉर्माल इंगलिस रही बस ताप रहे पैसिव यूजरुईत कॉम्प्लिमेट कुम्प्लिमेटर केम त्या हावा देको एक्टिव सेंटेंस रहो ची तो एक्टिव सेंटेंस रहो ची ताको में पैसिव कोले तो एक्टिव सेंटेंस रहो ची तो एक्टिव सेंटेंस रहो ची ताको में पैसिव कोले तो एक्टिव सेंटेंस रहो ची तो एक्टिव सेंटेंस रहो ची तो एक्टिव सेंटेंस रहो ची तो एक्टिव सेंटेंस रह पेसिब यूज रूई थें कॉमप्लिमेट ताब रह ची पेसिफ फॉर्म भाव सेभिंग टू अबजेंट जटते वड़े दीदी टह आबजेक्ट हो जो गोट्ट आपजेक्ट है तो आमें अबजेक्ट्ट कॉन करदा आबजेक्ट्टो आमें स अबजेक्ट्र कण्वर्ड क अब्जेक्ट कुना वो थाव सेकेंड अब्जेम्पूल देखो फादार गे 50 रूपीज तुदा सन तो जो उटा फास्ट अब्जेक्ट सेटागो आमें सब्जेक्ट नावाई तो एड़ी कौन दीटा रोईची उटे तो एई सेंटेंस रहा दूईटा सेंट अब्जेक्ट तो एड़ी देखो you must have observed that nearest object become the subject in the passive sentence तो जो उटा उब्जेक्ट सब्जेक्ट पाखरे थिवो मुँ तो कोईची फास्ट अब्जेक्ट जो उब्जेक्ट माना जो उब्जेक्ट सब्जेक्ट पाखरे थिवो फादार गेब दा सौन इस सेंटेंस रहे गेब दा सौन दा सौ आउटा nearest object become the subject एटा का मना रख्यो जो तरणा में दूइटा object थाए आपकोणों detransitive verbs like give, ask, bring, take, tell, etc. can be pacified in this way तो एई भड़े प्रकार है जो give, ask, bring, take, tell एई सब वार्ड गुड़ा को सब कोण हैता है ना पैसिव एई भड़े प्रकार है जो उटा nearest object become the subject of the passive sentence ठीकोची एई सेंटेंस टा को मना रख्यो तो आमें सोब फर्माट उड़ा देखी देले सोब फर्माट रे कौन-कौन थेला past perfect प्रेजेंट पर्फेक्ट के बेभी change one एटा मना रख्यो एटा उटा कोला present simple बुल्लोबी सैसे मान रख्यो लेग वो तावर present progressive past प्रफेक्र प्रेअजिव रहो एगनला बिंग लेग वो बिंग खिले जिम्ति कि जोटा नियोरेस्ट अब्जेक्ट विकॉम दा सब्जेक्ट अब दा पैसिब सेंटेंस तो यह थिल आज रह वीडियो भल लगतले लाइक करेवा शेयर करेवा तो प्रेंड मानको से तो ओडिसा प्राइमेर स्कूल को सब्सक्राब करेवा को जमाए भुले न नहीं पाकरती अब बैल आइकोन को वर नोट्टिफिकेसान नहीं आती प्रेस करेवा तो देखावा नेक्स्ट विडियो रहें